नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study today with Biplab में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जेसीईआरटी द्वारा जारी किए गए Jac Board exam 2023 के लिए क्लास ट्वेल्थ का ज्योग्राफी यानी कि भूगोल का मॉडल क्वेश्चन पेपर set 1 का Solution देखेंगे। ठीक है, समय मिलेगा एक घंटा तीस मिनट, कुल पूर्णांक रहेगा आपका पैंतीस। ठीक है, एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, एग्जाम में जो आपको पेपर देखने को मिलेगा, अधिकतर क्वेश्चंस इन्हीं मॉडल पेपर से ही आपको देखने को मिलेगा। इसलिए सभी से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, यहाँ से अधिकतर क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। ठीक है, क्योंकि मॉडल पेपर से ही अधिकतर क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। कुल प्रश्नों की संख्या जियोग्राफी में रहेगा पैंतीस, कुल प्रश्नों की संख्या रहेगा पैंतीस। सभी प्रश्नों का उत्तर अनिवार्य है। प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको एक अंक मिलेगा। प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प का चयन करना है। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ है प्रश्न संख्या एक में कि मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, यह किसने कहा है? मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, यह किसने कहा है? तो यहाँ पर जो है ऑप्शन बी राइट होगा आपका, कुमारी एलन सेम्पल। कुमारी एलन सेम्पल ने कहा है, जो एक अमेरिकन भूगोलवेत्ता थी। ऑप्शन बी राइट होगा, कुमारी एलन सेम्पल। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है? अटाकामा भूमध्य सागरीय प्रदेश, दक्षिणी पूर्वी एशिया, ध्रुवीय प्रदेश। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा, यहाँ पर दक्षिणी पूर्वी एशिया, दक्षिणी, दक्षिणी पूर्वी एवं पूर्वी एशिया में विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है। प्रश्न संख्या तीन को ध्यान से देखिएगा, प्रतिकर्ष अपकर्ष कारक उत्तरदायी है। यहाँ पर ऑप्शन से प्रवास के लिए, भू निम्नीकरण के लिए, वायु प्रदूषण के लिए, गंदी बस्तियों के लिए। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट होगा, प्रवास के लिए। सबसे कम लिंगानुपात किस देश का है? सबसे कम लिंगानुपात किस देश का है? ऑप्शन है यहाँ पर लाटविया, भारत, पाकिस्तान, संयुक्त अरब अमीरात। तो जो ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है इनमें से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात, जिसका लिंगानुपात चार सौ चौवालीस वर्ष दो हज़ार उन्नीस के अनुसार। ठीक है, ऑप्शन डी आपका यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, मानव विकास की अवधारणा निम्न में से किस विद्वान की देन है? मानव विकास की अवधारणा निम्न में से किस विद्वान की देन है? देखिए, मानव विकास सूचकांक का प्रतिपादन सर्वप्रथम वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में भारतीय अर्थशास्त्री प्रोफेसर अमर्त्य सेन तथा अर्थशास्त्री महबूब उल हक ने किया था। तो यहाँ पर मानव विकास का बात किया गया है, तो यहाँ पर ऑप्शन में है प्रोफेसर अमर्त्य सेन भी है और डॉक्टर महबूब उल हक। ठीक है, तो एग्जाम में जो है आपका एक ऑप्शन रहेगा, दोनों नहीं रहेगा। अगर दोनों रहता भी है तो ऑप्शन सी में रहेगा कि दोनों लिखा रहेगा, बोथ। ठीक है, तो आपको सही करना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो प्रश्न संख्या छह कि निम्न में से कौन सा रोपण कृषि नहीं है? निम्न में से कौन सा रोपण कृषि नहीं है? तो यहाँ पर है कॉफी, गन्ना, गेहूं, रबड़।
तो यहाँ पर जो दिया हुआ है कॉफी, गन्ना, गेहूं, रबड़, तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका गेहूं हो जाएगा, ठीक है, जो कि एक रोपण कृषि नहीं है, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस किस में उच्चतम साक्षरता दर है? निम्न में से किस में उच्चतम साक्षरता दर है? लक्षद्वीप, चंडीगढ़, दमनदीप, अंडमान निकोबार, ये सभी जो है केंद्र शासित प्रदेश है, तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका लक्षद्वीप। अगर आपको एग्जाम में पूछ दे कि किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है तो आपको आंसर देना है केरल, लेकिन यहाँ पर केंद्र शासित है, लक्षद्वीप है, दमनदीप, अंडमान, चंडीगढ़, तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका लक्षद्वीप हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो प्रश्न संख्या आठ कि सन 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या जो है एक सौ इक्कीस दशमलव शून्य एक करोड़, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है, नई औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई? नई औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई? उन्नीस सौ इक्यानवे में, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा नदी के तट पर अवस्थित नहीं है? कोलकाता नदी के तट पर स्थित है, आगरा भी और पटना भी, ठीक है, तीनों जो शहर है, तीनों जो है नदी के निकट है, बट यहाँ पर जो भोपाल दिया हुआ है नदी के तट पर अवस्थित नहीं है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा भोपाल। प्रश्न संख्या ग्यारह, शुष्क कृषि में निम्न में से कौन सी फसलें नहीं बोई जाती? रागी, ज्वार, मूंगफली, गन्ना, तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गन्ना हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में नदी नदी द्रोणी में उप, उपभोग योग्य जल सर्वाधिक निम्न में से किसमें है? भारत में नदी द्रोणी में उपभोग योग्य जल सर्वाधिक निम्न में से किसमें है? सिंधु, कृष्णा, गोदावरी या कावेरी? तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा आपका कावेरी हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीराकुंड डैम किस नदी पर बनाई गई है? हीराकुंड डैम जो है महानदी पर बनाई गई है, ठीक है, ऑप्शन बी राइट होगा महानदी। वर्ष 2011 के अनुसार 50 लाख से अधिक जनसंख्या वाला नगर निम्न में से कौन सा है? यहाँ पर ऑप्शन है पुणे, सूरत, पटना, रांची, तो इनमें से राइट हो जाएगा आपका पुणे। प्रश्न संख्या पंद्रह, चलवासी पशुचारण करने वाली जनजाति कौन सी है? चलवासी पशुचारण करने वाली जनजाति कौन सी है? तो आपको याद रखना है मसाई, ऑप्शन बी राइट होगा मसाई। नेक्स्ट है, विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या केंद्रित है पर्वतीय क्षेत्रों में, मैदानों में, पठार में, मरुस्थल में। सबको पता है कि मैदानों में हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी राइट होगा, मैदानों में सर्वाधिक जनसंख्या केंद्रित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने संयुक्त अरब अमीरात के लिंग अनुपात को निम्न क्या है? अनुपात को निम्न क्या है? पुरुष कार्यशील जनसंख्या का चयनित प्रवास, पुरुषों की उच्च जन्म दर और स्त्रियों के निम्न जन्म दर, स्त्रियों का उच्च प्रवास। तो यहाँ पर जो ऑप्शन ए दिया हुआ है ना यहाँ पर कि पुरुष कार्यशील जनसंख्या का चयनित प्रवास, ये आपका राइट हो जाएगा।
प्रश्न संख्या 18, निम्नलिखित में से कौन सा देश उच्च मानव विकास वाला है? दक्षिण अफ्रीका, भारत, चीन या नॉर्वे? तो इस यहाँ पर जो ऑप्शंस है <clears throat> इनमें से राइट होगा ऑप्शन डी, ठीक है, नॉर्वे हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि निम्न प्रदेशों में से निम्न प्रदेशों में से किसमें विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि नहीं की जाती है? प्रेयरी क्षेत्र, पंपास क्षेत्र, स्टेपिस, अमेजन। तो यहाँ पर ऑप्शन डी राइट हो जाएगा आपका, अमेजन क्षेत्र, ठीक है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि भारत का प्रति वर्ग किलोमीटर जनघनत्व वर्ष 2000 वर्ष 2011 के अनुसार कितना है? वर्ष 2011 के अनुसार भारत का प्रति वर्ग किलोमीटर जनघनत्व, तो आपको याद रखना है यहाँ पर तीन सौ बिरासी हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट होगा। निम्न में से कौन सा कारक प्रवास का आकर्षक या अनुकूल कारक है? राजनीतिक अस्थिरता, रोजगार के अवसर, जल की अनुपलब्धता। तो यहाँ पर रोजगार के अवसर हो जाएगा आपका, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा correct answer, option C. Next question यहाँ पर है, मानव विकास सूचकांक 2016 के संदर्भ में विश्व के <clears throat> देशों में भारत की निम्नलिखित में से कौन सा स्थान है? भारत में स्थान है 131, ठीक है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नदियों के डेल्टाओं के सहारे अधिवास किस प्रतिरूप के होते हैं? नदियों के डेल्टाओं के सहारे अधिवास किस प्रतिरूप के होते हैं? तो यहाँ पर जो पंखा प्रतिरूप, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, <clears throat> आर्द्र कृषि में कितनी वार्षिक वर्षा आवश्यक है? आर्द्र कृषि में कितनी वार्षिक वर्षा आवश्यक है? 75 सेंटीमीटर से अधिक, ऑप्शन सी राइट होगा। निम्नलिखित नदियों में से किस नदी में सर्वाधिक पुनःपूर्ति योग्य भौम जल संसाधन है? किस नदी में सर्वाधिक पुनःपूर्ति योग्य भौम जल संसाधन है? 25 का राइट आंसर हो जाएगा आपका गंगा। हरित क्रांति शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस विद्वान ने किया था? डॉक्टर विलियम गार्ड, ये आपको याद रखना है, डॉक्टर विलियम गार्ड ने। भारतीय जनगणना इतिहास में किस वर्ष को ग्रेट डिवाइड की संज्ञा दी गई है? किस वर्ष को ग्रेट डिवाइड की संज्ञा दी गई है? 1921, वर्ष 1921, ये आपको याद रखना है। वीडियो को लाइक कीजिएगा और सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। सभी से रिक्वेस्ट है आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में स्थानांतरित कृषि को क्या कहा जाता है? भारत में स्थानांतरित कृषि को झूम कहा जाता है, झूम। ऑप्शन बी राइट होगा, झूम। नेक्स्ट है, दो देशों के मध्य व्यापार कहलाता है। दो देशों के मध्य व्यापार क्या कहलाता है? अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाता है। ऑप्शन डी राइट होगा। कोच्चि पतन अवस्थित है, कोच्चि पतन अवस्थित है केरल के अंदर, ठीक है, केरल, ऑप्शन डी राइट होगा, ऑप्शन सी राइट होगा, केरल। विश्व का व्यस्ततम समुद्री मार्ग कौन सा है? विश्व का व्यस्ततम समुद्री मार्ग कौन सा है? ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है कैप मार्ग, उत्तरी प्रशांत महासागरीय मार्ग, उत्तरी अटलांटिक महासागरीय मार्ग, दक्षिणी अटलांटिक महासागरीय मार्ग। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तरी अटलांटिक महासागरीय मार्ग। <clears throat> पनामा नहर, पनामा नहर जोड़ती है, पनामा नहर जोड़ती है प्रशांत महासागर एवं अटलांटिक महासागर को, ठीक है, ऑप्शन बी राइट होगा। ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग किस देश में स्थित है? ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग रूस के, रूस में, ठीक है, ऑप्शन सी राइट होगा, रूस। पूर्व पश्चिम गलियारा जोड़ता है, पूर्व पश्चिम गलियारा जोड़ता है सिलचर को पोरबंद, पोरबंदर से, ठीक है, ऑप्शन बी राइट होगा, ऑप्शन बी राइट होगा, सिलचर को पोरबंदर से जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो, लास्ट है कि मुंबई में सबसे पहला सूती वस्त्र कारखाना स्थापित किया गया, क्योंकि क्योंकि मुंबई एक पतन है, बिल्कुल सही है। मुंबई मुंबई एक वित्तीय केंद्र था और संस्पर्शी कपास उत्पादक क्षेत्र, तो तीनों सही हैं, तो ऑप्शन डी राइट होगा आपका, उपयुक्त सभी। तो ये था क्लास ट्वेल्थ का जियोग्राफी का मॉडल क्वेश्चन पेपर सेट का सेट वन का सॉल्यूशन। वीडियो को कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताना। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए, और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।